हेलो स्टुडेंट, बाइलोजी क्लास में आपका हर्दिक शुवागत है आज हम बाइलोजी क्लास में पढ़ की सरेचना की बात करेगे पढ़ की सरेचना इस्ट्रेक्टर ओफ लेव एक पत्ति की सरेचना की बात करेगे कि पढ़ क्या है प्रियत प्रदर्शन के मात्यां से समझेगे कि पढ़ क्या है यह आप पढ़ देख रहे हैं और में कौनगों से बाग है याप्र पढ़ का मेतुकुल बाग है यह एक पोदी का मेतुकूल वाग हैं यह प्रकास संसेलिशन की दौरा खाद्य पदार्द का निर्मान करती है अर्धार इसका निर्मान तने पर पर्वसंदी से होता है यह पड़ आप देख रहे हैं यह एक इस्टैम है और इसके अंदर कौनकों से सलज़ रहे हैं जो देखेंगे इस्टैम के उपड़ इतना है सबसे पहला पड़ में यह भाग होता है जिसी बोलते हैं पड़ना दा पड़नाधार पड़न की सरजठन के तीन मुक्ति बाग को ओद भू थे नमबर एक पड़नाधार क्या है लिप बेस लीप बेस है कि यह यह पड़नादार है यह यह आप देख रहें ही यह पड़नादार है पड़ करें आद दीव में जो तने पर परव संदी से वहां निगता है इसे पर्णा दर्ण न कि इसे पंगादÏाई आएं पीज़पत्र ल कोडों में जो पर्णादार होता हैं वो चक्टला पटला भ evac सी में जेम रूप से परव को क्या करता है डगता है जैसे केले की बोधे में जो आचा दी प्रकार का पंढधार पाए जाता है इस रचनए तीसे बहुते प्रण्ध पंढवन्ध पिटी ओनोगा पढ़ वरंद क्या है लिप में आप देखेंगे यह पढ़ वरंद है यह जो आप देख पा रहे हैं यहां से यहां तक की जो सरचना है इसे पढ़ वरंद बोलते हैं कि आप मारद का यहां परकर अबागते हैं दो एकशल को कि जो विसे पड़ोर मत नहीं क्या जाता हैं जिन पत्टिय के पाए जाता है उनहें स्वष्षु गते हैं कि जिनमें यह अपस्थिद होता हैं उन्हें सेवरंद बोलते हैं और जिनमें नहीं पाए जाता है उन्हें एवरंद बोलते हैं जैसे आप आम है पीपल है बरगद है उनमें जो पत्तियां होती है सेवरंद प्रगार की पाए जाती है इसी प्रगार से बास गन्ना है उनके अंदर एक प्रगार से पत्तियां होती है जो सी यानि एक में एकप्रदाती होते हैं आ इसकी बाल में नंबर इक पढ़ना दाता नमर्डव अ इसके बाहने में नंबर इंगे इस नम स्थानलब लामिर पण खलक क्या है यह पण का चपटा पतला हरा बाग जो आप देख पा रहे कि यह वाला पूरा जू अरिया है कि पण खलक है यह हर यह रंग का है परकास संसलिशन की दौरा भूजन का निर्मान करता है चपटा पतला पहला वहाग इसे पन्ड फलक बोलते हैं इसकी जो कौर होती है इस कौर को इसे कहा जाता है फलक कौर फलक कौर के नम से जाते हैं यह फलक हो रहा है जिसे बोलते हैं लिफ मार्जिन यह लिफ मार्जिन है इसके सीस बाको कहा जाता है पन्ड शिकागर पन सिकागर लीप अपेक्स इसे कहा जाता है लीप अपेक्स यह वाला बहन है यानि यह पन सिकागर होता है और इसकी यह वाली है इसको फलक पोर बोलते हैं लीप मार्जिम बोलेंगे इसके साथी पन फलक की मद्दे में मिड्री पाई जाती जिसे कहा जाता है मद्दे सिरा मिड्री बेर जिसे बोलेंगे मद्दे सिरा के नाम से जानते हैं इस से पार्स में अने क्या निकलते हैं सिराई निकलते हैं यह सिराई हैं ददाई आगे जाकर चोटी चोटी साकों में बढ़ जाती है जिनने कहा जाता है सिरीकाई ये सिरीकाई हैं ये सिरीकाई हैं अर्धार मत्य सिरा सिराएं और सिरीकाई मिलकर पढ़ का कंकाल बनाती है अर्धार जिससे एक पढ़ बलत का क्या होता है दिर्मार होता है तो यह वाला पूरा पाड है यह पनभ बलत है पोड़ स्रीजना नब एक पनदार है जासी पन होगी जो परुजतीसी मुणके उस्से पनदार बहुते हैं नमबर दो पन्मत यीव वाला पाड है इसे पन्द ब्लंद बोलते हैं यानि यह दंधन भूमा भाग होता है यह प्रकास संसलेशन की दौरा खाते पुदारत का क्या करता है निर्मान करता है अर्धार पत्तिया अपना क्या बनाती है भोजन बनाती है तो यह पन्द है जो पोदे का मैध्यपूर भाग होता है जो प्रकास संसलेशन की दौरा खाते पुदारत का क्या करती है निर्मान करती है तो इस से आगे हम इसी पन्द का सिर्ण अन्यास की बात करेंगी तो हम अगली क्लास में बात करेंगी तो आज के लिए इतना ही हम झालत करेंगी जौर को यह उन्यवन स्थेड़ूर पिल्यवन स्थेड़ूर